इंसर्शन की बात करेंगे यहाँ पर लिंक लिस्ट में, तो यहाँ पर ज़रा लिख देता हूँ इंसर्शन। तो यहाँ पर insertion in a linked list, ठीक है, और लिंक लिस्ट में इंसर्शन किस तरह होता है ये मैं आज आप लोगों को बताऊंगा। देखो यहाँ पर एक बात करना चाहूँगा, ठीक है। देखो अगर आप लोगों को नहीं पता कि लिंक लिस्ट क्या होती है तो यार देखो ये तो आपको पढ़ना पड़ेगा एक बार, लेकिन ये इंसर्शन एक ऐसी चीज़ है जो कि आप एक बार लिंक लिस्ट आपको आ गई तो आप ये खुद भी कर सकते हो। मेरे कहने का क्या मतलब है, मेरे कहने का मतलब ये है कि ये बात कि एक लिंक्ड लिस्ट होती है, यहाँ पर आठ है, यहाँ पे एक पॉइंटर है, ये दूसरे नोड को पॉइंट कर रहा है, और फिर मान लो यहाँ पर नौ है, यहाँ पर एक दूसरा पॉइंटर है, ये एक दूसरे नोड को पॉइंट कर रहा है। ये बात मैं आपको बताऊंगा तो आपको नहीं लगेगी, लेकिन अभी जो हम करने जा रहे हैं वो सिंपल एक तरह से सी प्रोग्रामिंग की प्रॉब्लम समझ लो उसको, ऐसी है ये। अब जो इंसर्शन डिलीशन ये सब आने वाला है लिंक्ड लिस्ट में, ये सब बहुत आसान है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक बड़ी लिंक लिस्ट बना लेता हूँ सबसे पहले। मान लो मैंने सेवन बनाया यहाँ पर, और उसके बाद मैं यहाँ पर और आगे बढ़ा रहा हूँ उसको। मान लो मैंने इसके अंदर टू डाल दिया, ठीक है, और फाइनली मान लो ये नल को पॉइंट कर रही है, नल, ठीक है, एन यू डबल एल। अब मान लो कि मैं इंसर्ट करना चाहता हूँ इस लिंक लिस्ट के अंदर, तो मैं तीन केसेस यहाँ पर कंसीडर करूँगा। तो केस वन मेरा क्या होगा, insert at at the starting of the linked list, या इंसर्ट एट फर्स्ट बोल लो आप, कुछ भी बोल सकते हो उसको। इंसर्ट एट द बिगिनिंग लिख देता हूँ उसको, ठीक है। और इसके बाद एक दूसरा केस हो सकता है आपका, केस टू जिसको मैं बोलूँगा वो होगा इंसर्ट इन बिटवीन, ठीक है। और एक केस थ्री मैं यहाँ पर लिखूंगा, और केस थ्री यहाँ पर क्या होगा, insert at the end, insert at the end, यानी कि सबसे अंत में इंसर्ट कर दो। और ये जो केस फोर है ना, ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है, इसके बारे में बात करूंगा। आ, ये है इंसर्ट आफ्टर, ठीक है, और इनकी कॉम्प्लेक्सिटी की भी बात करेंगे। इंसर्ट आफ्टर अ नोड लिख देता हूँ यहाँ पर, इंसर्ट आफ्टर अ नोड। सबसे पहले इंसर्ट एट द बिगिनिंग को थोड़ा सही से समझाऊंगा, ठीक है। तो इंसर्ट एट द बिगिनिंग को समझाने के लिए मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि एक नोड ले लूँगा। मान लो ये नोड है मेरा, ठीक है, और इस नोड में एक एलिमेंट है वन, और ये मैंने मान लो नोड बना लिया। ये एक स्ट्रक्चर है मेरा, स्ट्रक्ट नोड का एक ये, जिस तरह से हम लोगों ने बात की थी कि हमारा जो बन रहे हैं ये सारे नोड वो स्ट्रक्ट नोड टाइप के वेरिएबल हैं, तो ये भी एक स्ट्रक्ट नोड टाइप का वेरिएबल है। अब मुझे इसको स्टार्टिंग में फिट करना है। अब मुझे लिंक लिस्ट का एक्सेस कैसे मिलता है? मुझे लिंक लिस्ट का एक्सेस मिलता है हेड नोड की मदद से, ठीक है। तो यहाँ पर हेड होता है जो कि पॉइंट कर रहा होता है पहले एलिमेंट को, और उसकी मदद से मुझे क्या मिलता है, एक्सेस मिलता है इस लिंक लिस्ट का।
हेड Node पॉइंट कर रहा है पहले एलिमेंट को। मैं चाहता हूं कि ये बन जाए पहला एलिमेंट। क्या चाहता हूं मैं? ये बन जाए पहला एलिमेंट मेरी लिंक लिस्ट का। तो ऐसा करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, आप खुद ही सोचो। सबसे पहले तो मैं क्या करूंगा, इसको लिंक कर दूंगा इससे कुछ इस तरह से, ठीक है। स्टेप वन, तो मान लो ये मेरा पीटीआर है, अगर मान लो मैंने ये डायनामिक मेमोरी एलोकेशन करके बनाया कुछ इस तरह से, आ, मैंने कुछ इस तरह से लिखा है struct node star PTR is equal to और स्ट्रक्ट Node स्टार मलॉक और साइज ऑफ स्ट्रक्ट Node, ठीक है, मलॉक, और ये तो आपको मैंने करा रखा है यार, मैं लिख रहा हूँ इसलिए just for completion, size of struct node, struct node, ये तो आप कर लोगे। तो ये बन गया एक डायनामिकली हमने पीटीआर बना लिया। मैं कहूँगा कि भाई जो पीटीआर का नेक्स्ट है, जो पीटीआर का नेक्स्ट है उसको बराबर कर दो हेड के, ठीक है। तो क्या होगा, ये लिंकेज बना दिया मैंने यहाँ पर। मैंने कहा कि इस पीटीआर का जो नेक्स्ट है वो अब वहाँ पॉइंट कर रहा है जहाँ पर हेड पॉइंट कर रहा है। और पॉइंट करने का मतलब क्या है कि एड्रेस स्टोर कर रहा है। अगर इसका एड्रेस टू है तो यहाँ पर वैल्यू टू है, तभी ये पॉइंट कर रहा है इसको, क्योंकि ये एक पॉइंटर है और पॉइंटर का काम क्या होता है, एड्रेस को स्टोर करना। और जब वो किसी का एड्रेस स्टोर करता है तो हम कहते हैं कि ये पॉइंट कर रहा है, उस Node में पॉइंट कर रहा है, ठीक है। यहाँ पर मैंने पीटीआर नेक्स्ट को हेड से पॉइंट करा दिया। अब एक और स्टेप जो मैं करूँगा, मैं हेड को यहाँ से हटा के, मैं हेड को यहाँ से हटाऊंगा और हेड को क्या करूँगा, यहाँ पॉइंट करा दूंगा। मैं कहूँगा हेड अब बना दो इस वाले Node को। तो अगर मैं ऐसा करूँगा तो ये मैंने यहाँ से हटा दिया, तो ये जो Node था ये मैंने यहाँ से हटा दिया, लिंकेज हटा दिया यहाँ से मैंने। और ये जो वाला Node था मेरा नया जो पीटीआर की मदद से मैंने डायनामिकली एलोकेट किया था, मैंने कह दिया कि भाई जो हेड है मेरा वो अब हो जाए क्या, वो हो जाए मेरा पीटीआर। और अगर मैं एक फंक्शन बना रहा हूँ तो मैं यहाँ पर रिटर्न कर दूंगा, मैं रिटर्न कर दूंगा हेड को, क्योंकि मैं, मेरा जो हेड है वो चेंज हो गया। मैं कहूँगा अब अगर लिंक लिस्ट ट्रैवर्स करोगे तो नया वाला हेड जो है वो यूज़ करके करना, हेड को अपडेट कर लो। अब हेड पहले यहाँ पॉइंट कर रहा था, अब हेड यहाँ पॉइंट कर रहा है, ठीक है। तो ये एट द बिगिनिंग यहाँ पर मेरा एलिमेंट जो है वो इंसर्ट हो चुका है लिस्ट के। अब हाँ, मैंने इस एलिमेंट को नीचे बनाया है, आप यहाँ भी बना सकते हो, आप ब्लैक कलर से भी बना सकते हो एक ही लाइन में, लेकिन ये लिंकेज एक बार इसको मिल गया और हेड पॉइंटर यहाँ पर आ गया, इसका मतलब ये हुआ कि हमने इस Node को लिंक्ड लिस्ट के पहले एलिमेंट के तौर पे शामिल कर लिया। तो हमारा केस वन हमने सक्सेसफुली डन कर दिया। आप लोगों से एक सवाल पूछना चाहूँगा, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी इस चीज़ की? देखो भाई, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी का सिंपल सा एक मतलब होता है कि भाई देखो, अगर यहाँ पर पाँच एलिमेंट थे तो कितना टाइम लग रहा था, और पाँच लाख एलिमेंट है तो कितना टाइम लग रहा है, क्या वो बढ़ रहा है, अगर बढ़ रहा है तो किस दर से बढ़ रहा है, वो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होती है। यहाँ पर यार आप कितने भी एलिमेंट आगे हों, इसने एलिमेंट को देखा भी नहीं, इसने अपना चुपचाप यहाँ पर ऑपरेशन किया और यहाँ पर अपने आप को अटैच कर लिया पहले वाले Node से, ठीक है। तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, बिग ओ ऑफ वन।
टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी इसकी big O of one. Constant time में आप हमेशा कर पाओगे क्योंकि मेहनत उतनी ही लग रही है, एक एलिमेंट के लिए भी उतनी ही मेहनत, दस एलिमेंट के लिए भी उतनी ही मेहनत और दस अरब एलिमेंट्स के लिए भी उतनी ही मेहनत लगेगी जितनी यहाँ पर हमारे पास एक दो तीन चार पाँच एलिमेंट्स के लिए लग रही है। तो ये एन पे डिपेंड ही नहीं कर रहा है और एन पे जब डिपेंड नहीं करता तो हमने देखा ही था टाइम कॉम्प्लेक्सिटी वाले लेसन में big O of one. Guys अगर आप लोगों ने अभी तक playlist एक्सेस नहीं करी है डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिथम्स की तो ज़रूर से कर लेना। इसमें मैंने सारे वीडियोस डाले हुए हैं, बहुत कम लोगों ने एक्सेस करी है और जितने लोगों ने भी शेयर किया था इंस्टाग्राम पे, बाय the way मैंने सबको टैग कर दिया है, ठीक है। तो अगर आप शेयर करते हो इंस्टाग्राम पे तो मुझे टैग करना मत भूलना, मैं आपकी स्टोरी को वापस से रीपोस्ट करता हूँ। अब यहाँ पर केस टू में मैं आऊँगा, इंसर्ट इन बिटवीन। ये केस जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इंसर्ट इन बिटवीन करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा ये देख लेते हैं एक बार, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को एक बार क्लियर हो गई। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इरेजर लेके ज़रा इसको मिटा दूंगा, यहाँ पर ज़रा सी सफाई कर लूँगा और ये सब मैं मिटा दूंगा। और मान लो हमारी जो आ, ये Linked List है कुछ इस तरह से दिखती है और यहाँ पर मैं अपने हेड Node को बना दूंगा। ये हमारी नॉर्मल Linked List थी, बहुत खुश थी ये। फिर उसके बाद क्या हुआ, हमने कहा कि भाई हमें एक नया Node जो है वो इंसर्ट करना मांगता है। कहाँ मांगता है इंसर्ट करना, हमें आ, किसी भी एक इंडेक्स पर हम इंसर्ट कर सकते हैं Node को। जैसे मान लो अगर मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर इंसर्ट हो, आ, इस इधर इंसर्ट हो, तो मैं इसको इंडेक्स वन बोल रहा हूँ, ठीक है, नॉट ज़ीरो, मैं इसको इंडेक्स वन बोलूँगा क्योंकि अगर हम एरे से कंपेयर करें तो आ, यहाँ पर अगर मैं इसको ज़ीरो वन टू थ्री फोर करूँ, यहाँ पर मैं अगर यहाँ डाल दूँ एक Node को तो वो ज़ीरो वन करके इंडेक्स वन पे आएगा। इसको मान लो मैं टू कर देता हूँ, इसको मैं थ्री कर देता हूँ, इसको मैं फोर कर देता हूँ। मान लो मैं इनमें से कहीं पर एक Node इंसर्ट करना चाहता हूँ, मान लो यहाँ पर करना चाहता हूँ Node को इंसर्ट, ठीक है। अगर मैं ऐसा कर रहा हूँ, अगर मैं Node को इंसर्ट कर रहा हूँ तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इंसर्ट एट इंडेक्स नाम का मैं एक फंक्शन लिख लूँगा और उसके अंदर मैं क्या करूँगा, सबसे पहले मैं एक Node बनाऊंगा। मान लो मुझे यहाँ पर इंसर्ट करना है टू पे, ठीक है, तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, एक Node बनाऊंगा। सबसे पहले एक Node बनाऊंगा और यहाँ पर Node बनाने के बाद मैं क्या करूँगा कि मैं ये कहूँगा कि भाई देखो ऐसा है, इसके अंदर एक एलिमेंट जो इसके अंदर डाटा है वो ये वन है, कुछ भी हो सकता है, दैट डिपेंड्स। उसके बाद इसका जो नेक्स्ट है उसको पॉइंट करा दो यहाँ से, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं इसको भी मिटा देता हूँ, यहाँ पर मैं इसको भी मिटा देता हूँ। आप लोग जो है नोट्स तो वैसे मैं दे दूँगा आप लोगों को, लेकिन फिर भी अगर आप लोग लिख लिख लिखा रहे हो कहीं पे तो लिख लेना, ठीक है। इसको भी मैं मिटा देता हूँ और मैं वापस से यहाँ पर लिखूँगा। मैं कहूँगा जो पी टी आर है मेरा, बाय the way P T R मेरा ये है, ये मेरा पी टी आर है जो मैंने नया एलिमेंट बनाया ये पी टी आर है। मैं कहूँगा जो मेरा पी टी आर है उसके नेक्स्ट को कर दो। मान लो ये मेरा एक पॉइंटर चल रहा है, मान लो एक पी पॉइंटर चल रहा है मेरा, ठीक है, और मैं यहाँ पर आके अपने पी पॉइंटर को रोक दूंगा। मैं कहूँगा जो पी टी आर का नेक्स्ट है उसको बराबर कर दो पी के नेक्स्ट के, ठीक है। ऐसा करने से क्या होगा, ऐसा करने से मैंने ये लिंकेज बना लिया, ये, ये लिंकेज जो दिख रहा है ना आपको, तो मैं अगर यहाँ पर इसको मार्क करूँ नंबर वन से तो मैं ये कहूँगा मैंने ये नंबर वन वाला लिंकेज यहाँ बनाया है, ये स्टेप वन हो गया। उसके बाद मैं कहूँगा जो पी का नेक्स्ट है, जो पी का नेक्स्ट है उसको मैं क्या करूँगा, मैं उसको बराबर कर दूंगा किसके, मैं उसको बराबर कर दूंगा पीटीआर के। मैं कहूँगा कि अब तुम पीटीआर को पॉइंट करो, यानी कि ये वाला जो लिंकेज था ये इस तरह से हो गया और ये लिंकेज जो है वो मैंने तोड़ दिया, ठीक है। ये लिंकेज मैंने तोड़ दिया और मैंने इसको कुछ इस तरह से लिंक कर लिया। अब ये एक चेन की तरह है। अब अगर, अब अगर आप यहाँ से फोर्स लगाओगे, एक चेन मान लो है ये, और यहाँ से फोर्स लगाओगे इस डायरेक्शन में, तो ये जो है एकदम सीधी हो जाएगी चेन, क्योंकि ये लिंक आपने दे दिया, ये लिंक आपने दे दिया, ये सेंटर पे आ जाएगी। तो आपने एक यहाँ पर इस तरह से एक नई लिंक लिस्ट बना ली है जिसके एलिमेंट्स को मैं ऐसे करके इस तरह से हमने जोड़ दिया है, ठीक है। एक चेन के फॉर्म में हमने इसको जोड़ दिया है। I hope कि आप समझ गए होंगे। किसी भी इंडेक्स पर मैं यहाँ पर इंसर्ट कर सकता हूँ एक एलिमेंट को, ठीक है। तो ये मैंने दो स्टेप्स करी, ठीक है। अब ये दो स्टेप तो मैंने कर दी, लेकिन यहाँ पर जब मैं कोडिंग करूँगा इसकी तब मुझे एक और चीज़ करनी पड़ेगी। मुझे एक पॉइंटर चलाना पड़ेगा पी नाम का, जो कि मैं यहाँ से स्टार्ट करता हुआ चलाऊँगा, हेड के बराबर करूँगा पी को, और इसको चलाता रहूँगा, चलाता रहूँगा, चलाता रहूँगा जब तक कि ये यहाँ पर ना आ जाए। और जैसे ही यहाँ पर आएगा मैं क्या करूँगा, मैं रुक जाऊँगा, ठीक है। मैं रुक जाऊँगा और यहाँ पर मैं फिर उसके बाद ये दोनों ऑपरेशंस करके यहाँ पर एक नोड जोड़ दूंगा, ठीक है। अब इसकी कॉम्प्लेक्सिटी की बात करते हैं, इंसर्ट इन बिटवीन की कॉम्प्लेक्सिटी की। इसकी कॉम्प्लेक्सिटी होगी बिग ओ ऑफ एन, ठीक है, क्योंकि मैं अगर इसकी वर्स्ट केस कॉम्प्लेक्सिटी की बात करूं तो आपको यहाँ पर इंसर्ट करना पड़ सकता है और आपको पॉइंटर को चलाना पड़ेगा यहाँ तक, ठीक है। तो इसकी वर्स्ट केस कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, इसकी worst case complexity big of N होगी। और बेस्ट केस क्या होगी कि यहीं पर आप लोगों को इंसर्ट करना मिल जाए। अगर यहीं पर आपको हर बार इंसर्ट करने को मिल जा रहा है तो आपके लिए तो बहुत ही अच्छी खबर है ये, आप हर बार कॉन्स्टेंट टाइम में काम कर लोगे। लेकिन अच्छी चीज़ें ना हर बार नहीं होती हैं, हमेशा इतने लकी हम होते नहीं हैं ज़िंदगी में। तो हम यहाँ पर इसलिए वर्स्ट केस कॉम्प्लेक्सिटी को ढूंढते हैं, हम कहते हैं भाई big O of N, big O of N है हमारी worst case complexity insert in between की। तो इंसर्ट इन बिटवीन जो फंक्शन है उसको एक हम इंडेक्स भी सप्लाई करेंगे। हम कहेंगे यार कि जब ये इंसर्ट हो जाए तब इसकी इंडेक्स जो होनी चाहिए ज़ीरो वन टू होनी चाहिए। तो यहाँ पर मैं टू में इंसर्ट कर रहा हूँ इसको, तो ये जो नंबर है ये मैं पास करूँगा अपने फंक्शन को, थ्री हो या फोर हो, और उसके हिसाब से यहाँ पर एलिमेंट जो है वो इंसर्ट हो जाएगा। केस फोर की बात करते हैं, insert at the end. Insert at the end में क्या करूँगा मैं, एक पी नाम का पॉइंटर चलाऊंगा यहाँ से। मैं ज़रा थोड़ी सी सफाई कर लेता हूँ, मैं थोड़ी सी सफाई कर लेता हूँ यार, आ, थोड़ी सी सफाई, ये नोड हटा देता हूँ, मैंने यार कुछ ज़्यादा ही सफाई कर दी, आ, इसको हटाना है बस, ठीक है। और ये कांटा जो लगा रखा है मैंने, इसको भी मुझे हटाना है, मैं नहीं हटा पा रहा हूँ इसको, कोई बात नहीं है, कांटा इग्नोर करना आप लोग, ठीक है। आ, या फिर हम लोग एक काम करेंगे, इसको ऐसे कर देंगे और फिर इसको बना लेते हैं। तो यार आप भावनाओं को समझ जाया करो बस। अब यहाँ पर क्या है कि मैंने इस नोट को वापस से देखो बना लिया है और इसको लिंक भी कर दिया, लो, ठीक है। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि मैं at the end of the link list एक नोड इंसर्ट करना चाहता हूँ। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे यहाँ पर सबसे पहले तो एक नया नोड बनाना पड़ेगा, नो डाउट्स, ठीक है, वो तो आपको पता ही है।
उसके साथ साथ मुझे क्या करना पड़ेगा कि जैसे ही मैं अपने एक पी नाम के पॉइंटर को, एक पी नाम के पॉइंटर को मैं यहाँ पर चला के ले आऊँ, जैसे यहाँ पर ले आऊँ पी को चला के, जब उसका पी नेक्स्ट नल हो जाए तो मैं पी को चलाता रहूँगा आगे की तरफ जब पी नेक्स्ट नल हो जाए। जैसे ही ऐसा हो मैं कुछ इस तरह के स्टेटमेंट्स लिख दूँ। मैं इन दोनों स्टेटमेंट्स को साफ़ करता हूँ, ये मैंने केस टू के लिए बताए थे, मैं इनको साफ़ करता हूँ और मैं यहाँ पर नए स्टेटमेंट्स लिखूँगा। मैं कहूँगा कि जो पी का नेक्स्ट है वो हो जाए पी टी आर के बराबर और पी टी आर का जो नेक्स्ट है वो नल के बराबर हो जाए, क्योंकि पी टी आर जो है वो अब हमारा लास्ट Node है। तो यहाँ पर अगर मैंने बना लिया एक पी टी आर नाम का Node, तो मैं सबसे पहले क्या कह रहा हूँ, पी का नेक्स्ट पी टी आर हो जाए, यानी कि इसका नेक्स्ट क्या हो जाए, नल ना होके अब इसका नेक्स्ट पी टी आर हो जाए, ठीक है। तो ये इस तरह से इसको पॉइंट करेगा। उसके बाद मैं क्या करूँगा, उसके बाद मैं कहूँगा कि ये जो मेरा पी टी आर है, यानी कि ये पी टी आर जो मेरा है, इसका नेक्स्ट जो है यानी कि ये, ये नल हो जाए। तो क्या होगा ऐसा करने से, ऐसा करने से ये नल को जब पॉइंट करेगा तो ये आखिरी एलिमेंट बन जाएगा और मैं अपनी Linked List के एंड में एलिमेंट को इंसर्ट कर पाऊंगा। तो ये था इंसर्ट एट द एंड, ठीक है। I hope कि आप लोग समझ गए होंगे इंसर्ट एट द एंड को भी। अब इंसर्ट आफ्टर अ Node को ज़रा समझते हैं। इंसर्ट एट द एंड की worst case complexity big O of N, ठीक है। बिग ऑफ एन कॉम्प्लेक्सिटीज़ की हमेशा रहेगी, क्योंकि आपको एक पॉइंटर चलाना पड़ेगा यहाँ से और आपको अंत तक लाना पड़ेगा, और उसकी सहायता से आप लोग इंसर्ट एट एंड की कॉम्प्लेक्सिटी को कैलकुलेट कर सकते हैं और वो होने वाली है आपकी बिग ऑफ एन, ठीक है। इंसर्ट आफ्टर अ Node की बात करता हूँ अब यहाँ पर, इंसर्ट आफ्टर अ Node की, तो मैं इसको ज़रा मिटा देता हूँ और इंसर्ट आफ्टर अ Node की अब बात करता हूँ। फिर कोडिंग भी करके दिखाऊंगा, सब कुछ आपको करके दिखाऊंगा, चिंता मत कर लेना बिल्कुल भी आप। इंसर्ट आफ्टर अ Node की बात करूंगा अभी, ठीक है। इसको ज़रा मैं ऐसे कर देता हूँ और insert after a node, insert after a node क्या है, देखो मान लो मुझे एक Node का एड्रेस मालूम है पहले से, मुझे मालूम है उसका एड्रेस ये है, मान लो मुझे इसका एड्रेस मालूम है, मैं ज़रा इसको नल कर देता हूँ, ये नल है यार, इसको इस तरह से कर देता हूँ और वापस दूसरा कोई कलर का पेन लेके इस बार मैं क्या करूँगा, आप लोगों को इंसर्ट आफ्टर अ Node की कॉम्प्लेक्सिटी बताऊंगा। मान लो मेरे पास एक पॉइंटर गिवन है जो कि क्यू है, ठीक है। ये पॉइंटर क्या है, ये पॉइंटर क्यू है, ये मुझे गिवन है, ऐसा नहीं कि मैं यहाँ से चला के ला रहा हूँ पॉइंटर अपना, ना, मुझे गिवन है वो, मैं ट्रैवर्स करता हुआ नहीं आ रहा हूँ, मुझे ये क्यू पॉइंटर गिवन है कि भाई आपका ये क्यू पॉइंटर है, आपको इसके बाद इंसर्ट करना है एक एलिमेंट। तो यहाँ पर जो मेरा पीटीआर है उसको मैं ज़रा बना लेता हूँ। यहाँ पर ये मेरा पीटीआर है, ठीक है, और इसके अंदर वैल्यू है कुछ वन। तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले मैं कहूँगा जो मेरा पीटीआर का नेक्स्ट है, जो मेरा पीटीआर का नेक्स्ट है उसको मैं पॉइंट करा दूंगा किससे, क्यू के नेक्स्ट से। मैं कहूँगा इसको क्यू के नेक्स्ट से पॉइंट करा दो, तो ये यहाँ पर ऐसे पॉइंट करेगा। और मैं कहूँगा जो क्यू का नेक्स्ट है, जो क्यू का नेक्स्ट है उसको बराबर कर दो किसके, क्यू के नेक्स्ट को बराबर कर दो पीटीआर के।
तो ये लिंकेज कुछ इस तरह से आ गया, तो ये लिंकेज ऐसे हो गया और ये अब इसको पॉइंट नहीं कर रहा तो ये लिंकेज तोड़ दिया मैंने। तो अब मैंने क्या किया यहाँ पर इंसर्ट आफ्टर अ Node कर दिया सिंपल सी स्टेप्स में। देखो यहाँ पर क्यू मेरे पास गिवन था, तो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी अब आप नीचे कमेंट में बताना, टाइम स्टैम्प जरूर लिख देना जहाँ पर मैंने पूछा है सवाल, ताकि मैं जब आपका कमेंट देखूँ तो मैं देख लूँ आपने किसका सवाल का जवाब दिया है। I am waiting for your comment. चलो बढ़िया, हो सकता है कुछ लोगों ने बिग ओ ऑफ एन बताया हो, ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, मैं एक्सप्लेन करूंगा यहाँ पर हूँ एक्सप्लेन करने के लिए। अगर आपने बिग ओ ऑफ एन बताया तो आपने कहा होगा कि यार ये एलिमेंट आखिरी भी तो हो सकता है, तो बिग ओ ऑफ एन। अगर ये एलिमेंट आखिरी भी है तो आपको ये पॉइंटर जो है वो गिवन है, आपको ट्रैवर्स नहीं करना है, आपको मेहनत नहीं करनी है, आपको बिल्कुल भी कोई मेहनत नहीं करनी है। ऐसा नहीं है कि आपको पॉइंटर को चलाते हुए लाना है एन टाइम्स, तो पाँच है तो पाँच बार चला रहे हो, पाँच हज़ार है तो पाँच हज़ार बार चला रहे हो, पचास हज़ार है तो पचास हज़ार बार चला रहे हो, ऐसा नहीं है। आपको एक बार ये पॉइंटर गिवन है तो आपको सिर्फ इतना करना है, बस इतना, कोई पॉइंटर चला के नहीं लाना है आपको एन की तरफ। तो ये कांस्टेंट टाइम में हो जाएगा काम, ये कांस्टेंट टाइम में हो जाएगा काम। ये चारों केस बहुत इंपॉर्टेंट हैं Linked List में इंसर्शन के, और ये पूछे जाते हैं, ये पूछे जाते हैं और ये बहुत इंट्यूटिव है। जैसे कि मैंने आपको डायग्राम बना बना के दिखाए, ये बहुत इंट्यूटिव है, आपको सिर्फ इतना ही करना होता है। आई होप कि ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। मैं क्या करूँगा अगले वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि किस तरह से हम लोग ये चारों केसेस को कोड कर सकते हैं। हम लोग इनको कोड में देखेंगे चारों केसेस को, और उसके बाद हम प्रिंट कर करके भी देखेंगे लिस्ट को कि क्या हमारे जो इंसर्शन है वो सक्सेसफुल हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। तो अगला वीडियो बिल्कुल मिस मत करना क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। उसमें मैं आप लोगों को इंसर्शन पूरा ढंग से बताऊंगा, अ, कोड करके। कोड जो होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, उससे आपकी अंडरस्टैंडिंग बहुत बढ़ती है। और अगर Data Structure का ये कोर्स आपने एक्सेस नहीं किया तो उसको कर लेना। जितने भी लोग शेयर कर रहे हैं सबको टैग कर रहा हूँ भाई इंस्टाग्राम पे, कोई ऐसा नहीं है जो शिकायत कर दे कि भाई मैं मेरे को टैग नहीं किया, सबको करा है मैंने टैग एक एक को। तो कोई भी ऐसा नहीं बोल सकता कमेंट में कि मुझे टैग नहीं किया, मैंने Data Structure का कोर्स शेयर किया, मुझे टैग ही नहीं किया आपने, ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है। ये मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। और अगर आपने playlist एक्सेस नहीं करी है तो यहाँ क्लिक करके बुक मार्क करो, यहाँ क्लिक करके सेव करो, आप एक्सेस करो यार, नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है सब कुछ मैंने। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना, और अगर शेयर करोगे आप लोगों तो बहुत हेल्प हो जाएगी। मैं दिल से आप लोगों से बोल रहा हूँ, प्लीज़ शेयर कर दो इस playlist को। मैं आप लोगों के लिए धमाकेदार वीडियोज़ नोट्स के साथ और अच्छे लर्निंग एक्सपीरियंस के साथ आप लोगों के लिए लाता रहूँगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.